या व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। Welcome back to another craft video. तो गाइस आज हम बनाने जा रहे हैं कुछ इस टाइप के मोबाइल स्टैंड्स। अब आप सोच रहे होंगे कि थंबनेल पे तो हमने mobile stand लिखा था, पर यहाँ पर तो कुछ और ही है। ये कुछ डायमंड जैसे शेप्स हैं। अब आप कह रहे होंगे कि इसमें आपका मोबाइल फ़ोन आप कैसे रख सकते हैं, इसमें तो रहेगा ही नहीं। पर अब मैं आपको एक मैजिक दिखाता हूँ। देखिए, ये डायमंड शेप कुछ इस तरीके से आपके mobile stand में कन्वर्ट हो जाता है, जिसमें आप आपका मोबाइल फ़ोन आसानी से कुछ इस तरीके से रख सकते हैं, जो कि देखने में बहुत ही कूल लगता है। आप चाहें तो आपके मोबाइल को कुछ इस तरीके से सीधा भी रख सकते हैं, जो कि आपको ऑनलाइन लेक्चर्स में हेल्प करेगा। तो चलिए देखते हैं कि इसे कैसे बनाना है। तो गाइस, इस mobile stand को बनाने के लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी एक ए फोर साइज paper की। अब इस paper को हमें स्क्वायर शेप में कट कर लेना है। तो चलिए जल्दी से हम स्क्वायर शेप में कट कर लेते हैं। और गाइस, आपको थोड़ी सी थिकनेस वाला paper लेना है। अगर आप पतले paper से बनाएंगे तो वो आपके फ़ोन का वेट नहीं झेल पाएगा। चलिए इसे कट कर लेते हैं। अब गाइस, इतना होने के बाद हमें इस पीस को कुछ इस तरीके से हाफ में फोल्ड करना है और अपने नेल की पीछे की तरफ से इसे कुछ इस तरीके से प्रेस करना है। अब गाइस, इस हाफ को हम खोलेंगे और यहाँ पर जो सेंटर में लाइन मिलेगी उस लाइन के साथ इन दोनों लाइंस को मैच करके प्रेस कर देंगे। तो गाइस, इतना होने के बाद इस पीस को बंद करना है और आपको ये पीस कुछ इस टाइप से दो डोर्स के साथ मिलेगा, जो कि कुछ इस तरीके से खुल बंद होते हैं। अब इस पीस को हमें उल्टा कर देना है और ये वाली लाइन को ये वाली साइड के साथ मिला के यहाँ पर बीच में से प्रेस कर देना है।
तो गाइस अब आपको यहाँ पर एक स्क्वायर पीस मिलेगा। अब इस स्क्वायर पीस में हमें यहाँ पर ऑपोजिट कॉर्नर्स के साथ दोनों कॉर्नर्स को मैच करके सेंटर में से प्रेस करना है। तो सबसे पहले ये दो कॉर्नर्स को मैच कर लेते हैं और यहाँ पर से प्रेस कर देंगे। तो यहाँ पर हमें एक लाइन देखने को मिलेगी। अब हमने जैसे ये दो कॉर्नर्स को मैच किया उसी तरीके से हम ये दो कॉर्नर्स को मैच करेंगे और कॉर्नर्स को हमें बिल्कुल क्रिस्प रखना है। तो गाइस इतना करने के बाद हमें यहाँ पर एक क्रॉस देखने को मिलेगा। अब इस सेम चीज को हम इस पीस के बैक साइड भी कर देंगे। तो गाइस इतना होने के बाद इस पीस को हमें खोल लेना है और फिर किसी एक साइड से, आप चाहें तो यहाँ से भी कर सकते हैं, मैं यहाँ से कर रहा हूँ। अब इस पीस को कुछ इस तरीके से ये दो कॉर्नर्स को पास में लाना है और यहाँ पर ये जो बीच में paper निकला है उसे कुछ इस तरीके से प्रेस कर देना है और फिर उसके सामने वाले साइड को कुछ इस तरीके से पीछे से ऊपर करते हुए इस पीस को पूरा इस तरीके से प्रेस कर देना है और यहाँ का कॉर्नर एकदम परफेक्ट कर लेना है। तो गाइस ये आपको कुछ रॉकेट का शेप देखने को मिलेगा। देखिए मैं इसको फिर से करके दिखाता हूँ। आपको ये दो कॉर्नर्स को लेना है और कुछ इस तरीके से प्रेस करना है। उसके ऑपोजिट वाली साइड को यहाँ से ऊपर करते हुए इस पीस को बंद कर देना है। तो गाइस अब इस रॉकेट के ट्रायंगल को हम अपनी साइड रखते हुए ये वाले जो कॉर्नर है इसे इस एंगल के एकदम सेंटर में मैच करके पीछे से प्रेस कर देंगे। देखिए ये बिल्कुल परफेक्ट मैच हुआ है। अब हम यहाँ पर से इसे प्रेस कर लेंगे। गाइस यहाँ पर पेपर्स की लेयर थोड़ी सी ज़्यादा है तो हम यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा प्रेशर लगाएंगे। अब इसे खोल लेंगे और इस पीस को भी खोल लेंगे।
तो गाइस ये करने से हमें क्या मिला, यहाँ पर एक जो बड़ा वाला स्क्वायर था उसके अंदर एक छोटा वाला स्क्वायर भी मिल चुका है। अब हम इस पीस को उल्टा करते हुए यहाँ पर जो छोटे वाले स्क्वायर्स की साइड्स थी उन साइड्स को बिल्कुल क्रिस्प कर लेंगे। देखिए कुछ इस तरीके से। तो गाइस ये शेप आपको कुछ पिरामिड जैसा देखने को मिलेगा जो कि एकदम थ्री डी शेप है। अब गाइस इस शेप को हम उल्टा करेंगे और यहाँ पर से एक डोर को ओपन करते हुए और फिर ये वाले कॉर्नर को, ये ऊपर वाली साइड को अंदर की तरफ लाते हुए इस कॉर्नर के साथ मैच करेंगे और फिर यहाँ पर जो ट्रायंगल निकलता है उसके ये वाले साइड को अंदर प्रेस करेंगे और फिर इस डोर को ऊपर से बंद कर देंगे। तो गाइस हमें ये कुछ इस टाइप का शेप देखने को मिलेगा। अब गाइस हम इस पीस को कुछ इस टाइप से उल्टा करेंगे और फिर यहाँ पर से ये डोर खोलेंगे। हमें इस डोर को ज़्यादा नहीं खोलना है वरना ये पीछे की तरफ से खुल जाएगा। अब गाइस हम इसे कुछ इस तरीके से खोलते हुए ये ऊपर की साइड को हम अंदर की तरफ प्रेस करेंगे और ये वाला जो पॉकेट है इस पॉकेट के अंदर डाल देंगे। देखिए कुछ इस तरीके से, और फिर इस ऊपर वाली साइड को इसमें बंद कर देंगे। ये पीछे वाले ट्रायंगल को वापस से अच्छा कर लेंगे। तो गाइस आप देख सकते हैं कि हमारा mobile stand बिल्कुल बनकर रेडी हो चुका है। और गाइस अब हमें क्या करना है कि ये जो साइड्स हैं इनको एकदम परफेक्टली प्रेस कर देना है। देखिए कुछ इस तरीके से हम प्रेस कर लेंगे सभी साइड्स को कुछ इस तरीके से। और गाइस अगर आपको इसे बंद करना हो तो आपको कुछ इस तरीके से इसे बंद करना है और फिर ये वाली साइड को यहाँ से प्रेस कर देना है। तो गाइस ये आपको एक डायमंड शेप मिलेगा और इस पीस को आप आपके पॉकेट में या आपके बुक्स में कहीं पे भी रख के आसानी से ले जा सकते हैं। और जब भी आपको आपका फ़ोन रखना हो तो कुछ इस टाइप से ये खुल जाएगा और यहाँ पर आपका फ़ोन आप रख सकते हैं। देखिए मैं आपको फिर से इसे बंद करके दिखाता हूँ। ये जो अंदर वाली साइड है इन दोनों साइड्स को कुछ इस तरीके से मैच करना है और फिर पीछे वाली साइड से इसे प्रेस कर देना है।
तो गाइस ये आपका पीस बंद होकर रेडी हो जाएगा। तो चलिए इसमें हमारा फ़ोन भी रख के देख लेते हैं। तो गाइस हम आपको जब भी फ़ोन को यूज़ करना हो तो कुछ इस तरीके से खोल के इसे यहाँ पर रखेंगे और इसे अच्छे से प्रेस कर लेंगे, फिर आपका फ़ोन इसमें इजीली आ जाएगा। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल नहीं गिर रहा है और एकदम परफेक्टली आ चुका है। आप इस स्टैंड को आपके online classes में भी यूज़ कर सकते हैं या आप कोई मूवी वूवीज देख रहे हो तो भी आस, आसानी से देख सकते हैं। और गाइस अब आपको क्या करना है कि आपके फ़ोन को खोलना है और यहाँ पर वीडियो के नीचे जो सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है उसे प्रेस कर देना है और फिर साइड के बेल आइकन को भी ऑल पे सेट कर देना है। तो ये जो लाइक वाला बटन है इसे भी कुछ इस तरीके से वाइट कर देना है। तो चलिए गाइस मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।